हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे लंबाई को मापने की कुछ इकाइयों के बारे में। जैसे एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, एक फुट में कितने इंच होते हैं, एक फुट में कितने सेंटीमीटर होते हैं, एक मील में कितने किलोमीटर होते हैं और एक गज में कितने फुट होते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारी आने वाली न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं किलोमीटर की। एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें एक मीटर में सेंटीमीटर की, तो फ्रेंड्स एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं फुट में। फुट में एक इंच होते हैं बारह, यानी एक फुट में बारह इंच होते हैं और तीस सेंटीमीटर होते हैं। बारह इंच या तीस सेंटीमीटर मिलकर एक फुट बनाते हैं। नेक्स्ट बात करें मील की, तो एक मील में एक दशमलव छः किलोमीटर होते हैं और अगर मीटर में हम बात करें तो एक मील में सोलह सौ मीटर होते हैं। नेक्स्ट हम आप बात करते हैं गज की कि एक गज में कितने फुट होते हैं। तो फ्रेंड्स एक गज में तीन फुट होते हैं, तीन फुट मिलकर एक गज बनाते हैं और एक वर्ग गज में नौ वर्ग फुट होते हैं, नौ वर्ग फुट मिलकर एक वर्ग गज बनाते हैं। वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड्स अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, have a nice day.